नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धांत olympic study में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर रहे हैं कि UP PET exam का कट ऑफ क्या जाएगा। तो यहाँ पे एक्चुअल कट ऑफ बताना मुश्किल है क्योंकि आपके पास कोई डेटा है नहीं पिछले साल का, ना इसके पिछले साल का, ना आपके पास कोई मॉडल पेपर मौजूद है आयोग का कि इसके पहले एग्जाम हुआ है कि आप कट ऑफ बता दो। लेकिन हाँ, यहाँ पे आप expected cutoff बता सकते हो क्योंकि बहुत सारे चैनल ऐसे हैं जो ऑनलाइन और ऑफलाइन मॉडल पेपर, इनका जो ऑनलाइन सीरीज़ है, मॉक टेस्ट वगैरह ये प्रोवाइड करा रहे हैं और हज़ारों बच्चे उस टेस्ट को अटेंड कर रहे हैं और डेटा पब्लिश होता है ऑनलाइन। तो उस बेसिस पे मैं यहाँ पे कट ऑफ बताने जा रहा हूँ और expected cutoff ही होगा, आप इसको जेन्युइन मत मान के चलिएगा क्योंकि genuine cutoff आप बता नहीं सकते हो बिना रिजल्ट आए, ठीक है, वो आपको रिजल्ट के बाद नहीं पता चल पाएगा। तो यहाँ पे मैं दो चैनल का नाम लूँगा। यहाँ पे नंबर एक चैनल है Olympic Olympic study, of course <laughs> होगा किसी ना किसी टाइम पे। अभी यहाँ पे फ़िलहाल के लिए एग्जामपुर और रोज़गार विद अंकित, ये दो चैनल ऐसे हैं जो ऑनलाइन टेस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं और हज़ारों बच्चे टेस्ट को अटेंड करते हैं। तो ये वीकली और मंथली टेस्ट करवाते हैं और डेटा को ऑनलाइन पब्लिश करते हैं और बताते हैं कि हाँ इतने बच्चों ने अटेंड किया और ये टॉप हैं और ये मिडिल वाले हैं और ये लास्ट वाले हैं, इनको मेहनत करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों ये जिस तरह से करवा रहे हैं और इनका मैंने पेपर का लेवल देखा, मॉडरेट ही रखे हुए हैं ये लोग, ईजी तो रखे नहीं है because easy रखना सही भी नहीं है एक तरह से देखा जाए तो। अच्छा, पेट का जो लेवल होगा, एग्ज़ाम का जो लेवल होगा वो भी मॉडरेट ही होगा या फिर इजी होगा, हार्ड नहीं होगा क्योंकि पहली बार एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहा है। अगर हार्ड पेपर दे देंगे तो वास्तव में बच्चों का मनोबल ही टूट जाएगा। तो जो ईजी है और मॉडरेट है इसी बेसिस पर मैं कट ऑफ को बताऊँगा। तो जैसा कि आपको पता है कि मैं यहाँ पे दस हज़ार बच्चों का जो एनालिसिस लेके चल रहा हूँ कि दस हज़ार बच्चों ने एक तरह से एग्ज़ाम समझ लो दिया है, सौ नंबर का पेपर है। तो अगर बच्चा लगभग साठ नंबर ला रहा है तो उसका जो रैंक है टेन थाउजेंड में वो लगभग एक हज़ार जाएगा, ठीक है। और लगभग पैंसठ नंबर अगर ला रहा है वो बच्चा तो उसका जो रैंक है टेन थाउजेंड में वो आठ सौ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कई, अच्छा इसके बाद में मैंने एग्जामपुर का भी देखा, ये मैं किसी पार्टिकुलर का बता रहा हूँ। इसके बाद मैंने एग्जामपुर का देखा और भी कई सारे टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं, कई सारे टेस्ट प्रोवाइड कराए जा रहे हैं अदर अदर कंपनीज़ के द्वारा, उनको भी मैंने एनालिसिस किया एनालिसिस किया। तो उस बेसिस पे कह सकते हो कि जो जनरल का कट ऑफ जाएगा वो लगभग दोस्तों बासठ से पैंसठ के बीच में जाने वाला है। एग्जैक्टली कहना थोड़ा मुश्किल है लेकिन बासठ से पैंसठ के बीच में जाएगा। ये मॉडरेट लेवल जब पेपर आएगा तब की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। इससे अप नहीं जाएगा, पैंसठ से ऊपर जाना मुश्किल है। अगर पेपर बहुत ईजी आ जा रहा है तो सत्तर चला जाएगा। ये मैं तब की बात कर रहा हूँ जब सारे के सारे लोग क्वेश्चन अटेम्प्ट करके चले आए, पेपर बहुत ईजी आ जाए। अदरवाइज हल्का सा भी मॉडरेट अगर पेपर आ रहा है तो ये बासठ से पैंसठ के बीच में जाएगा जनरल के लिए, ठीक है। इसके बाद में अगर मैं ओबीसी की बात करूँ तो ये टच कर जाएगा सिक्सटी मार्क्स, सिक्सटी मार्क्स से ऊपर नहीं जाएगा, बहुत मुश्किल है जाना, ठीक है। ओबीसी की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे सिक्सटी मार्क्स आप लोग मान के चलिए कि अगर आप टेस्ट वगैरह दे रहे हो ऑफलाइन ऑनलाइन और अगर आप साठ नंबर स्कोर कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आप सेफ हो, आपको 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 मतलब हतोत्साहित हतोत्साहित नहीं होना है कि आपके मार्क्स कमा रहे हैं। आप बेधड़क जाइए, पेपर दीजिए, आपका सिलेक्शन सुनिश्चित है, हंड्रेड परसेंट डन है। और अगर इस हफ्ते में आपने पढ़ाई कर लिया तब तो उस पर सोने पर सुहागा हो जाएगा, ठीक है। सो आप लोग निश्चिंत रहिए, साठ नंबर आपके लिए इनफ है। यहाँ पर मैं बात करूँगा एस सी की।
एससी की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो लगभग आपका जो कट ऑफ जाएगा वो बावन से पचपन के बीच में जा सकता है, ठीक है। आप बावन से पचपन के बीच में अगर आप स्कोर कर रहे हो तो आपका बेस्ट है ये, ठीक है। आप ये मान के चलो कि आपका सिलेक्शन पक्का है, लेकिन आप मेहनत करते रहो, आप साठ लाओ, पैंसठ लाओ, सत्तर लाओ, एस सी होके भी लाओ, उसमें कोई डाउट नहीं कि आपका ये बेस्ट होगा फिर तो। लेकिन अगर मैं बता बता रहा हूँ कि पेट के लिए जो आ, पास होने की ज़रूरत है वो लगभग पचपन, बावन से पचपन के बीच में अगर आपका आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, आप क्वालिफाई कर जाओगे। फिर आप लेखपाल के लिए हार्डवर्क करना, ठीक है। सो ये तीनों मैंने बता दिया है, जनरल का बता दिया है और ओबीसी का बताया है और एससी का बताया है, ठीक है। इसके बाद में अगर मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो ईडब्ल्यूएस का लगभग वही साठ से बासठ के बीच में रहने वाला है। बासठ नंबर आप मान के चलिए, बासठ तिरसठ नंबर कुछ ऐसा ही आपका कट ऑफ जाएगा, ठीक है। इन दोनों के बीच में रहेगा, ओबीसी और जनरल के बीच में रहने वाला है आपका। लगभग आप ओबीसी से थोड़ा सा ऊपर और जनरल से थोड़ा सा नीचे, यानी कि एवरेज निकालो इन दोनों का, तो जो आएगा वही लगभग ईडब्ल्यूएस का रहने वाला है। तो ये दोस्तों एक्सपेक्टेड है, आप इसको जेन्युइन मत मान के चलिएगा। कमेंट सेक्शन में ऐसा मत लिखो कि यार तुम सब कुछ जानते हो क्या, भाई एक्सपेक्टेड है, मैं बार बार इस चीज़ को बोल रहा हूँ। तो इस तरह से अपडेट और UP PET से संबंधित जो भी अपडेट होंगी आप इस चैनल से जुड़ जाइए, हम आपको बराबर देते रहेंगे। क्लासेस जल्दी से जल्दी स्टार्ट करने चाहेंगे, करना चाहेंगे हम लोग, लेकिन थोड़ा सा मैं भी बिजी हूँ, शेड्यूल चल रहा है मेरा कहीं अदर जगह पे, सो टाइम नहीं निकल पा रहा है, तो क्लास अभी स्टार्ट नहीं हो पा रही है। और कोशिश करूँगा कि मैं ग्रुप डी से संबंधित जो भी स्ट्रैटेजी हो सकती है या फिर ग्रुप डी को मैं फोकस फोकस करूँगा। आप लोग चैनल से जुड़ जाइएगा और बने रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।